नमस्कार, आदाब, मैं हूं रितांश, NewsClick में आपका स्वागत है और हमारे साथ हैं Tikendar singh panwar, जो कि शिमला के डिप्टी मेयर रहे हैं। आज हम इनसे भारत सरकार की smart city योजना पर बात करेंगे। तो टिकेंद्र जी, आखिर भारत सरकार की smart city योजना है क्या?
देखिए, ये भारत सरकार की जो योजना है ये आ, मतलब सरल भाषा में अगर मैं समझाने की कोशिश करूं, ये है कि शहर को कैसे बिल्ड करना है, कैसे डेवलप करना है। और ख़ासकर सभी शहरों में तो आ, मतलब उसकी डेवलपमेंट नहीं हो सकती है क्योंकि सरकार के पास इतना पैसा ही नहीं है। और अगर हम एक ईशर जलवालिया रिपोर्ट देखें तो उस हिसाब से जो पैसा खर्च होना है और पूरा smart city में वो दस परसेंट भी नहीं है। तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा डिमांड है शहरों में कि इन्वेस्टमेंट हो इंफ्रास्ट्रक्चर में। बहुत ही क्रम्बलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है जो पुराना भी हो, नया बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए। अब सवाल यह है क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट में है, उसको कुछ दिखाना, क्विक दिखाना है, जल्दी दिखाना है। हालांकि ये बहुत वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, यूरोप के स्मार्ट शहर कुछ और बात करते हैं और हमारा स्मार्ट शहर एक्चुअली हम तो सिर्फ बेसिक सर्विसेज देने की बात कर रहे हैं, जैसे पानी होना चाहिए, ट्वेंटी फोर बाई सेवन पानी होना चाहिए, मोबिलिटी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, ये सब सवालों को लेकर है। लेकिन इसके साथ साथ एक बड़ा जो इसके पीछे अगर हम पॉलिटिकल इकॉनमी देखें तो वो ये है कि जो शहरों की पहले तस्वीर थी, खासकर जो शहर की सरकारें हैं जिसको हम म्यूनसिपैलिटीज़ कहते हैं, जिसका काम मैनेजरियल रोल ज़्यादा था कि शहर को मैनेज करना है, ये एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ज़रूर लाए हैं कि शहर को एंटरप्रेन्योर बनाना है, शहर को अपने आप में एक आ, मतलब बिजनेस मॉडल बिल्ड करना है और वो बिजनेस मॉडल ऐसा होगा जो कंपटीशन के साथ आएगा। और इसीलिए उन्होंने ये कहा कि जो इन्वेस्टमेंट भी है, अगर आप पुराने देखेंगे जो मेथड था जो यू पी ए के समय में Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission, जिसको J N N U R M कहा गया और ख़ुद गवर्नमेंट ने माना वो बहुत सक्सेसफुल नहीं रहा है, उससे ये बहुत नीचे है। और इसलिए इसमें कहा गया कि फिफ्टी परसेंट जो पैसा है, आप मान लीजिए एक बार क्वालिफाई हो जाते हैं, इसका क्वालिफाइंग का एक मेथड है कि पहले एक इन इंट्रा स्टेट कंपटीशन होगा जिसमें पॉइंट्स बनेंगे दस सवालों को लेकर, रिफॉर्म्स वगैरह शहर में कैसी हैं, और वो पॉइंट्स बनने के बाद फिर क्वालिफाई होंगे और क्वालिफाई के बाद भारत सरकार तय करेगी कि किसको पहले करना है। एक्चुअली जो मैंने कहा इसकी पॉलिटिक्स ये है कि बीजेपी दिखाना चाहती है कैसे जल्दी पैसा इन्वेस्ट हुआ है और कैसे उसके रिजल्ट आने शुरू हुए ताकि वो दिखा सकें। और उनके प्रियम्बल अगर आप देखेंगे पूरा smart city के, उसमें यही कहा गया है कि these cities would become light houses for other cities. उसका मतलब ये है कि ये शहर अपने आप में लाइट हाउस का काम करेंगे दूसरे शहरों के लिए, ताकि दिखाने के लिए कैसे वो हुए हैं। और जैसे मैंने कहा कि लेकिन बुनियाद ये है कि जो गवर्नमेंट है वो अपना विड्रॉ करेगी रोल, जो उसका रोल है बहुत बड़ा सर्विस प्रदान करने में, और उस सर्विस प्रदान करने के क्षेत्र में और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने में प्राइवेट प्लेयर्स को बुलाया जाएगा। इसलिए सिर्फ फिफ्टी परसेंट पैसा वो देंगे, फिफ्टी परसेंट कहा गया है कि मोबिलाइज करो, चाहे प्राइवेट से मोबिलाइज करो, स्टेट गवर्नमेंट दे या शहर की सरकार दे। तो ये अपने आप में बहुत ही मतलब रिडिकुलस है, क्योंकि हास्यास्पद इसलिए है क्योंकि बहुत सारे शहरों की क्षमता ही नहीं है देने की। तो ये अपने आप में दिखा रहा है। और अगर आप अभी इसको पूरा देखेंगे जो ढाई साल इसके हो गए हैं कि बहुत सक्सेस स्टोरीज इसमें नहीं है। इनफैक्ट अब बहुत क्रिटिकली इसमें लोगों ने लिखना शुरू कर दिया है।
तो मतलब ये कहीं कहीं ना कहीं निजीकरण की तरफ एक कदम है।
आपने मतलब सही बात कह दी कि ये शहर एक्चुअली अब मतलब शहरों की निजीकरण हो रहा है। जो पहले ये राइट समझा जाता था शहर में पानी देना, उसका कूड़ा उठाना, ये जो सर्विसेज प्रदान करना, इसे बिजली प्रदान करना, अच्छे ट्रांसपोर्ट होना, ये जो पहले समझा जाता था कि ये ये अधिकार है लोगों का हासिल करना और ये जिम्मेवारी है सरकारों की, चाहे वो शहर की सरकार के अधीन हो या जो पैरास्टेटल्स जिसको हम बोलते हैं पैरास्टेटल्स के पास हो, तो उनकी जिम्मेवारी है। इससे अभी इसकी प्राइवेटीकरण शुरू हो गई है।
तो इस जैसे आपने बोला भी कि निजीकरण की तरफ एक कदम है, तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस का इसमें क्या आज के टाइम रोल क्या है इसके अंदर?
देखिए, इसमें बहुत मजाक है कि आप क्या समझते हो, हालांकि हमारे पास सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है और वो चौहत्तरवां संशोधन हुए हुए भी काफ़ी साल हो गए हैं, इनफैक्ट बीस साल से भी ज़्यादा हो गए हैं, जिसमें ये कहा गया है कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, मतलब आपको स्ट्रेंथन करना है उनकी भागीदारी, उनके इलेक्शन रेगुलर हो, उनको ताकत देनी है, उनको एम्पावर करना है, शहर की सरकारों को एम्पावर करना है, फाइनेंशियली एम्पावर करना है ताकि उनके पास ज़्यादा फाइनेंसेज आएँ। और इसलिए हमारे जो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन है या थर्टीन फाइनेंस कमीशन है, आप उसको देखेंगे तो उसमें पहले पैसा तय है कितना पैसा जाएगा, और साथ में जो उसकी मंशा थी कि कम से कम अठारह आइटम्स ऐसी होनी चाहिए जो ट्वेल्थ शेड्यूल में भी, कि वो काम नीचे शहर की सरकार को दिए जाने चाहिए और इलेक्टेड बॉडी के पास ताकत होनी चाहिए। लेकिन बहुत मजाक है, जब मैं शहर का डिप्टी मेयर था तो लोग पूछते थे आप क्या काम करते हो और क्या आपके पास काम है, तो मैं सबको बोलता था कि मैं सबसे बड़ा कूड़ा उठाने वाला हूँ। तो शहर के मेयर के पास ज़्यादातर, बहुत बड़े शहरों की मैं बात नहीं करूँगा जैसे बॉम्बे है या पुणे है, लेकिन ज़्यादातर जो शहर हैं आपके पास, वहाँ के मेयर के पास सिर्फ कूड़ा उठाने का काम है। और वो अंग्रेज़ी में कहावत है कि what does the mayor do, तो वो बोलते थे कि cut the ribbon and kiss the child, मतलब उसका <laughs> आप रिबन काटते रहो और बच्चों को चूमते रहो, इसके अलावा आपके पास कोई काम नहीं है। तो ये ट्रेजिडी है, उसको ना तो स्ट्रेंथन किया गया, ना ही एम्पावर किया गया, और अब जो स्मार्ट सिटीज़ में आ गया है उसको पूरा दरकिनार कर दिया है। दरकिनार ऐसे क्योंकि इसको जो एग्जीक्यूट करने की व्हीकल बनाई गई है उसको कहा गया स्पेशल पर्पस व्हीकल। अब ये जैसे मैंने कहा ये पूरा एंटरप्रेन्योर मतलब पूरा बिजनेस मॉडल लाया गया है, और ये स्पेशल पर्पस व्हीकल रजिस्टर होगी कंपनीज एक्ट में, कंपनी की तरह काम करेगी, उसका एक चेयरपर्सन होगा जो मेयर नहीं होगा, उसका चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा जो कोई वर्ल्ड बैंक से भी ऑफिशियल आ सकता है या सरकार मतलब सरकार का कोई आई ए एस ऑफिसर भी हो सकता है। और वो जो आपने प्रोजेक्ट डिवाइस किए हैं, जो आपने समझ बनाई है, उन प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करेंगे minus the city government. City government board of directors में हो भी सकती, नहीं भी हो सकती। और ये हम देख रहे हैं इसकी कॉन्फ्रंटेशन भी बिल्ड हो रही है।
तो इसमें जैसे मतलब फंड शेयरिंग का किस तरह से रहेगा कि स्टेट और सेंटर का, उसके बारे में?
देखिए, फंड शेयरिंग का उसमें ये कहा गया है कि मान लीजिए आपने प्लान बनाया, जैसे मैंने खुद शिमला सिटी का प्लान लिखा है तो मुझे अच्छी तरह पता है, हमने दो हज़ार नौ सौ करोड़ का बनाया था, लेकिन शिमला हमने इसलिए बनाया था क्योंकि हम काफ़ी और जगह से पैसे ला रहे थे। तो उसमें पचास परसेंट पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और पचास परसेंट के बाद जो पैसा आप लोग करोगे वो जिम्मेवारी है राज्य सरकार और शहर की सरकार की कंट्रीब्यूट करना। हकीकत यह है कि ज़्यादातर राज्य सरकारों को तनख्वाह देने के पैसे नहीं है, शहर की सरकारों के तो बहुत ही बुरे हालत है, मतलब वो तो दिवालिये से भी ज़्यादा, क्योंकि आपने फाइनेंशियली एम्पावर ही नहीं किया कभी।
हम्म हम्म
तो ऐसी स्थिति में जो मेथड है कि आप पी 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 मॉडल बिल्ड करोगे, और जिसको हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कहते हैं।
हम्म
मान लीजिए आपने रोड ट्रांसपोर्ट मोबिलिटी का प्रोजेक्ट लिया, या जैसे दो खेमों में काम हो रहा है, एक है एरिया बेस्ड डेवलपमेंट और दूसरा होता है पैन सिटी डेवलपमेंट।
हम्म
ये smart city की बुनियाद है। और एरिया बेस्ड डेवलपमेंट ये है कि क्षेत्र के आधार पर आप विकास करोगे। तो मान लीजिए क्षेत्र के आधार पर आपने कहा कि हम एक हज़ार करोड़ खर्च करने वाले हैं, तो एक हज़ार करोड़ में क्योंकि आप जो मॉडल बिल्ड कर रहे हो उसमें आप कुछ पैसा शहर का है, उसकी क्योंकि जगह है तो उसके जगह से मतलब लैंड से आप पैसा आ, मतलब अपने आप को दिखा रहे हो कि हमने हमारा लैंड पे हमारा हमारी इन्वेस्टमेंट है, और फिर आप प्राइवेट को बुला रहे हो कि प्राइवेट इन्वेस्ट करेगा, और इस तरह से आप पूरा इसको बिल्ड कर रहे हो।
हम्म
लेकिन हकीकत यह है कि जिस शहर में per capita cost of infrastructure मान लीजिए अभी दो हज़ार रुपये है, वहाँ पर अगर आप उसको डेढ़ लाख रुपए कर दोगे तो कोई प्राइवेट इतना मूर्ख नहीं है वहाँ पर आएगा। और इसलिए ये बहुत बड़ा फेलियर तो मैं नहीं कहूँगा, डिज़ास्टर की तरफ जा रहा है। इनफैक्ट smart city बहुत बड़े डिज़ास्टर की तरफ हेड कर रही है, क्योंकि ढाई साल बीतने के बाद भी सिर्फ एक दशमलव पाँच प्रतिशत पैसा अभी तक खर्च हुआ है, just one point five percent, imagine. और मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने काम किया है क्लाइमेट चेंज टॉक्स को लेकर, I mean जो uh, क्योंकि हमारे दो हज़ार तीस तक प्रतिबद्धता है, हमने अपना जो कार्बन फुटप्रिंट भी रिड्यूस, और शहरों से सबसे ज़्यादा कार्बन एमिशंस हैं, तो जो एरिया बेस्ड डेवलपमेंट पे जो हम पैसा खर्च कर रहे हैं और जो पूरा smart city पैसा है, इसकी जो कार्बन एमिशन कम करने के लिए सिर्फ zero point zero five percent है। कहाँ उसके हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रहे हैं। लेकिन पूरे smart city प्लान्स को अगर आप देखेंगे तो वो स्टडी बता रही है कि वो कहीं भी नज़दीक नहीं है। तो it's a big disaster in the offing.
एक तरह से तो सरकारी संस्थाओं को टूथलेस टूथलेस बॉडी जैसे बना दिया गया है और साथ साथ में प्राइवेट भी इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे।
वो मतलब आप समझने की ज़रूरत यह है, प्राइवेट कहाँ जाएगा? प्राइवेट बॉम्बे जैसे शहर में जाना चाहेगा जहाँ बॉम्बे के पास ऑलरेडी अपना चालीस हज़ार करोड़ का बजट है, या पुणे के पास जहाँ बेशुमार उनके पास। और पुणे, मज़े की बात आप देखिए, पुणे ने कह दिया हमें चाहिए नहीं आपका smart city, आप अपना पैसा अपने पास रखिए। क्यों? क्योंकि पुणे की सरकार का अपना पैसा इतना ज़्यादा है, वो बोल रहे हैं आप इस मॉडल से लाओगे और आप हमें मतलब जो सिटी गवर्नमेंट उसको कॉन्फ्रंट करोगे एस पी वी के थ्रू, वहाँ बहुत बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन आज ब्रू हो गई है। ऐसे बहुत सारे शहर हैं जो भाजपा द्वारा चलाए जा रहे हैं, जिसमें भाजपा का कंट्रोल है, जिन्होंने कहा हमें हमें नहीं चाहिए आपका ये मॉडल। तो अपने आप में ये एक बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन हो गई है। सोचा बीजेपी ने ये था, क्योंकि बीजेपी काफ़ी बिजनेस ओरिएंटेड पार्टी है, तो उसने सोचा था कि हम बिजनेस मॉडल बिल्ड करेंगे, प्राइवेट लोगों को लाएंगे, एस पी वी बनाएंगे और तुरंत उससे काम हो जाएगा। लेकिन ये तुरंत कहीं भी नहीं हो रहा है। मैंने जैसे कहा ढाई साल बाद भी सिर्फ एक दशमलव पाँच परसेंट है, चौदह परसेंट प्रोजेक्ट्स की अभी सिर्फ तैयारी हो रही है। जैसे शिमला में बता सकता हूँ आपको, शिमला वो कंप्लीट फंस गया है, क्योंकि शिमला में जो एरिया बेस्ड डेवलपमेंट पे पैसा खर्च होना था वहाँ एन जी टी ने स्टे कर दिया, उसने बोला हमको कुछ भी यहाँ नहीं बनाएंगे। तो मतलब आपको फिर ग्राउंड जीरो से शुरू करना पड़ेगा। तो ये मतलब आ, होना क्या चाहिए था, अगर कोई इसका मॉडल ऑल्टरनेट पूछे, होना ये चाहिए था जो J N N U R M ने एक अच्छा काम किया था, उसने सब शहरों के सिटी डेवलपमेंट प्लान्स बनाए थे और ज़्यादातर शहरों के। तो सिटी डेवलपमेंट प्लान जो है वो आपको एक विजन दे रहा है कि किस तरह आपने हेड करना है। लेकिन वो सिटी डेवलपमेंट प्लान आपको बता रहा है कि बेशक, जैसे मैंने कहा ईशर जायजा लुआ लिया, करीब आ, मतलब दस परसेंट सिर्फ खर्च हो रहा है, नाइन्टी परसेंट और है, तो वो कैसे बिल्ड होगा? और उसमें जो स्टेट का रोल है, स्टेट इससे विड्रॉ नहीं कर सकता, स्टेट इसमें विड्रॉल की फॉर्म में है जो बहुत डेंजरस है।
तो आखिरी सवाल ये है टिकेंद्र जी कि ढाई साल, जैसे आपने बताया, ढाई साल हो चुके हैं इसको लागू करे हुए, आज इसकी क्या स्थिति है आपने बता ही दिया, पर थोड़ा सा अगर अपन इसको।
देखिए ढाई साल बाद अगर हम कहेंगे तो परसेंटेज में अगर हम करें, क्योंकि आजकल बड़ा एम्पिरिकल ज़माना है हर, हाँ, तो वन पॉइंट फाइव परसेंट है जो इसमें टोटल ऑफलोड हुआ है पैसा, और फोर्टीन परसेंट है जो प्रोजेक्ट्स के नज़दीक है। और आप लगाएं कि एक साल बीजेपी का बच गया है, मतलब दो हज़ार उन्नीस में हम इलेक्शंस में जा रहे हैं, तो और ऑलरेडी इसके खिलाफ माहौल होना शुरू हो गया है। और इवन जो हमारे इसका जो सोशल एंगल है, मतलब जो हमारे सोशोलॉजिस्ट हैं वो इसको बहुत ज़्यादा गाली दे रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि इसका इतना इनिक्विटेबल फॉर्म है, और वो हकीकत भी हम देखते हैं, क्योंकि इसका जो पैसे की जो इन्वेस्टमेंट है, एरिया बेस्ड डेवलपमेंट बहुत छोटा एरिया होगा। मान लीजिए जैसे शहर की जो डायमेंशंस है पचास स्क्वायर किलोमीटर है, लेकिन आपका एरिया बेस्ड डेवलपमेंट मुश्किल से एक स्क्वायर किलोमीटर होगा। तो एक स्क्वायर किलोमीटर आपका जो पूरा पैसा है smart city का, लगभग अस्सी परसेंट पैसा खा जाएगा। तो बहुत ही इनइक्विटेबल है, मतलब वहाँ ज़्यादा अच्छा पानी डिस्ट्रीब्यूशन होगा, पूरे शहर में आपके पानी भी नहीं मिलेगा। जैसे आप दिल्ली देख लीजिए, दिल्ली में पूरा जो है एन डी एम सी है। अब एन डी एम सी के टॉयलेट्स आप देखेंगे तो बहुत अच्छे दिखते हैं, क्योंकि जब आप एन डी एम फ्री में टॉयलेट भी है, लगता भी अच्छा है, लेकिन आप थोड़ा सा बाहर निकलते हैं तो आप टॉयलेट्स की हालत देखिए, आप टॉयलेट करना भी नहीं वहाँ चाहते हैं। तो ये जो इनइक्विटेबल फॉर्म हो रही है, ये बहुत ही डेंजरस है। और शहर में जो पहले ही खाई बहुत ज़्यादा है, शहर में इनफॉर्मेलिटी बहुत ज़्यादा है, गरीब लोग बहुत ज़्यादा नंबर्स में हैं, उनके रहने की आवास की सबसे बड़ी समस्या है। इससे वो हल नहीं होगी, इससे और ज़्यादा वो एक्सेंचुएट होगी, मतलब और ज़्यादा वो बढ़ेगी, और ये हमारे सामने साफ नज़र आ रहा है।
तो आगे की रास्ता किस तरह देखते हैं हम, इसमें आगे क्या होना चाहिए या क्या नहीं होना?
देखिए, आगे क्या होना चाहिए ये तो गवर्नमेंट की एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो उसको कैसे समझ रही है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इसमें लोगों की भी भागीदारी और लोगों के द्वारा बहुत जगह पर स्पॉन्टेनियस भी कुछ जगह पर मूवमेंट्स हो रहे हैं, और कुछ जगह पर जैसे पानी मैं आपको बता सकता हूँ, पानी सबसे बड़ा मुद्दा बनने वाला है शहरों में, क्योंकि पानी का सबसे बड़ा क्राइसिस होने वाला है आने वाला टाइम में, और स्मार्ट सिटीज़ उसको बिल्कुल भी एड्रेस नहीं करती हैं। तो इसलिए एक तो ये है कि कैसे जो डेमोक्रेटिक वॉइसेस हैं या जो ऐसे ग्रुप्स हैं या इवन इंडिविजुअल्स हैं, वो कैसे अपने आप को कनेक्ट करते हैं और कैसे इसके खिलाफ इसके प्रति एक ऑल्टरनेट बिल्ड करते हैं, जो बहुत मुश्किल है और फिलहाल वो दिख नहीं रहा है। मतलब छोटी छोटी जगह पर तो इंटरवेंशंस लोग कर रहे हैं जैसे, लेकिन ओवरऑल पैन सिटी आपको कहीं इसका निगेशन नहीं नज़र आ रहा है, ऑल्टरनेट नहीं आ रहा है। तो लेकिन इसके इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं। तो जब तक वो पार्टिसिपेट मतलब वो पार्टिसिपेशन नहीं होगी और उस पर एक ऑल्टरनेट विजन नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो सबसे डेमोक्रेटिक है कि लोगों को दोबारा स्टेट को फोकस में लाना है। मतलब जो डेफिसिट ऑफ डेवलपमेंट जिसको कहते हैं, मतलब <coughs> आजकल वर्ल्ड बैंक की भाषा में डेवलपमेंट डेफिसिट कहा जा रहा है, ये डेवलपमेंट डेफिसिट नहीं है, विड्रॉल ऑफ the state है।
धन्यवाद टिकेंद्र जी न्यूज़क्लिक से बात करने के लिए।
Thank you.